जिस चीज का आपको सबसे ज्यादा इंतजार था वो लम्हा आ गया है। बीजेपी की पहली लिस्ट वो आ चुकी है और लाइव आपके साथ हम डिस्कस करने वाले हैं इस लिस्ट का। और इस लिस्ट के साथ साथ जिसका सबसे ज्यादा और आपको इंतजार था, जो खरा खरा विश्लेषण अभी हम इन सड़सठ सीटों का आपको बताने वाले हैं, वो सारा भी आपके सामने हम बताएँगे। नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ अरुण कुमार और इस विशेष चर्चा में मेरे साथ मौजूद हैं खरी खरी न्यूज से कुलदीप श्योराण जी। सर, बड़ा बेसब्री से इंतजार था, नेताओं की रातों की नींद हराम थी, दिन का चैन हराम था और कह सकते थे कि आ जाएगी कल आएगी, लेकिन फाइनली लिस्ट आ चुकी है। और इस लिस्ट आने के साथ साथ बहुत सारे समीकरण अब बन रहे हैं, बिगड़ रहे हैं। ये लिस्ट कितनी पास है, कितनी फेल है?
देखिए, जो बीजेपी की जो लिस्ट है, इस लिस्ट के ऊपर सबकी निगाह थी, क्योंकि सबकी ये नज़र थी कि कितने विधायकों को टिकट कटेंगे, कितने नए चेहरे आएँगे, कितने पुराने चेहरे रिपीट होंगे। तो बीजेपी ने इस लिस्ट में एक बड़ा स्ट्रोक खेला है। स्ट्रोक ये है कि उन्होंने सिक्सटी परसेंट जो है नए चेहरे दिए हैं, यानी सड़सठ सीटों में से उन्होंने छत्तीस नए चेहरे दिए हैं। यानी बीजेपी से जो उम्मीद थी कि एंटी एंटी इनकम्बेंसी की जो फैक्टर था, जो सत्ता का विरोध था, उसको काटने के लिए बीजेपी ने छत्तीस नए चेहरे दिए हैं।
बीजेपी इस इस बैटिंग से गुरेज नहीं कभी भी करती है, वो धड़ाधड़ काट देती चीजें। एंटी इनकम्बेंसी को दूर करने के लिए चाहे उन्हें खट्टर को ही भेजना पड़ा हो, वो गुरेज नहीं करते कभी भी।
हाँ देखिए, इस लिस्ट में आप देखेंगे, इस लिस्ट में टोटल जो बाईस विधायक थे, बाईस विधायकों में से नौ विधायकों के टिकट काट दिए हैं। यानी बीजेपी ने जहाँ जहाँ नजर आया कि विधायक हार सकता है तो उसके टिकट काटने में गुरेज नहीं करी।
हम्म हम्म।
हम अपने दर्शकों को बता दें, जिन विधायकों की टिकट कटी है उनमें फरीदाबाद से नरेंद्र गुप्ता हैं, पलवल से दीपक मंगला हैं, सोहना से संजय सिंह हैं, गुड़गांव से सुधीर सिंगला हैं, अटेली से सीताराम यादव हैं, भवानी खेड़ा से बिशंबर वाल्मीकि हैं, रानिया से रणजीत सिंह हैं, रतिया से लक्ष्मण नापा हैं और पेहवा से संदीप सिंह हैं। सबसे जो सरप्राइजिंग नाम है वो है रणजीत सिंह का, क्योंकि रणजीत सिंह नहीं बेचारा नहीं कहेंगे, देखो सरप्राइजिंग चीज़ है, उनको लोकसभा का टिकट भी दिया, उसके बाद वो सरकार में मंत्री भी हैं।
रणजीत सिंह का, वो बेचारे काफी
आज की तारीख में विधायक से इस्तीफा देने के बाद ही मंत्री भी हैं, लेकिन इसके बाद जो टिकट काटा गया वो सरप्राइजिंग है। और बीजेपी ने दिखा दिया कि जो भी पार्टी के खिलाफ बोलेगा, जो भी संगठन के खिलाफ बोलेगा, उसके लिए कोई नहीं है।
नॉन परफॉर्मर इसके साथ जो होगा, नॉन परफॉर्मर भी कह सकते हैं।
कि देखो जो देखो दो चीज़ें हैं, जो नौ विधायकों को टिकट कटे हैं उनमें से आठ विधायक ऐसे हैं जिनके खिलाफ नॉन परफॉर्मिंग के आरोप थे, जनता नाराज थी। लेकिन रणजीत सिंह का मसला दूसरा था। उन्होंने जो वर्कर मीटिंग की पिछले चार दिन पहले, छह दिन पहले, तो उसमें उन्होंने कह दिया था कि अगर बीजेपी अगर जो है कांडा परिवार के साथ सेटिंग रखेगी तो फिर वो जो है अलग से रास्ता अपनाएँगे, वो इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ेंगे। और उन्होंने अपने समर्थकों की मीटिंग में कहा कि अगर वो उन्हें विधायक बनाएँगे तो वो सत्ता में हिस्सेदारी करेंगे, यानी वो जुगाड़ करेंगे। लेकिन आज जुगाड़ का जो है बीजेपी ने निपटारा कर दिया, उन्होंने टिकट काट दी।
इसके बाद दूसरा नंबर
देखिए, जो नरेंद्र गुप्ता थे जो है फरीदाबाद से, उनके खिलाफ भी वहाँ पर विपुल गोयल को लाया गया है। विपुल गोयल की विनिंग कैंडिडेट हैं। 2019 के अंदर वो उनको टिकट काटी गई थी, वो मंत्री भी थे, लेकिन अब उनको वापसी की गई है, तो यानी कि ये विनिंग जो है उसमें कम्बिनेशन कहा जाएगा।
फल फल मिल गया सब्र का।
पलवल में दीपक मंगला की टिकट कटना एक सरप्राइजिंग चीज़ है, क्योंकि वो भी ज़्यादा नेगेटिव नहीं थे, लेकिन अब नए समीकरणों के तहत वहाँ पर जो है बदलाव किया गया है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
सोहना में संजय सिंह के बारे में ये पहले से ही चर्चा थी कि उनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, वो अपने इलाके के अंदर एक्टिव नहीं थे, उनको लेकर पहले से चर्चा थी उनकी टिकट बदली जाएगी।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
उन्होंने जो है राजपूत समाज की मीटिंग भी करवाई, लेकिन इसके बावजूद हाईकमान ने देखा कि टिकट देंगे तो भी हारेंगे, इसलिए पुराने जो विधायक थे 2014 के तेजपाल तंवर को उनको वापस लेकर आया गया।
हम्म हम्म।
तो ये बीजेपी का अच्छा मूव है, क्योंकि तेजपाल तंवर की इतनी नेगेटिविटी नहीं थी जितनी संजय सिंह की थी, इसलिए तेजपाल तंवर की दोबारा एंट्री हुई है और वो विनिंग कैंडिडेट साबित हो सकते हैं। गुड़गांव में सबसे मेन बात है कि सुधीर सिंगला की टिकट काटकर मुकेश शर्मा को लेकर आया गया है। ये गुड़गांव की जो सीट है वो या तो पंजाबी की सीट मानी जाती है तो या बनिए की सीट मानी जाती है। 2014 2019 में दोनों बार बीजेपी के टिकट पर वैश्य समुदाय के विधायक बने थे। इस बार मुकेश शर्मा को जो टिकट दी गई है वो सरप्राइजिंग है, क्योंकि यहाँ जो मेजोरिटी है वो मेजोरिटी या तो बनिए की है, पंजाबी की है या यादव की है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
ब्राह्मण चौथे नंबर के वहाँ पर वोटर हैं, तो ऐसे में वो टिकट जो टिकट दी गई है वो सरप्राइजिंग है। अगर बीज कांग्रेस ने अगर बड़ा कोई गेम खेल दिया तो मुकेश शर्मा के लिए संकट पैदा हो सकता है। अटेली के जो विधायक थे सीताराम यादव, उनकी टिकट कटनी लाजमी थी, क्योंकि आरती राव की वहाँ पे एंट्री हो गई है। हम पहले चर्चा कर रहे थे आरती राव आएंगी तो था कि कोसली से लड़ेंगी या अटेली से लड़ेंगी, तो अटेली से वो टिकट आ गई है तो फाइनल हो गया।
आरती राव की तो फाइनल हो चुकी है।
तो इसलिए अब सीताराम यादव की जो है बलि होनी थी, उनकी विदाई होनी थी, वो हो गई है। जहाँ तक बवानी खेड़ा की बात है, बिशंबर वाल्मीकि के खिलाफ भी ये चर्चा थी कि वो फील्ड में एक्टिवेट कम है, एक्टिविटी कम होने के कारण, विकास कार्य कम होने के कारण वहाँ पब्लिक में नेगेटिविटी थी, इसलिए उनकी टिकट काटने में ही हाईकमान को भलाई नजर आई। उन्होंने काफ़ी घोड़े भी दौड़ाए, लेकिन बीजेपी ने उनके जगह कपूर वाल्मीकि को टिकट देकर जो है सेम समुदाय रखा है, सेम वोट बैंक रखा है और सेम समीकरण रखे हैं, यानी बवानी खेड़ा में भी टिकट बदलने के बावजूद बीजेपी प्लस में ही रहेगी।
सेम समुदाय।
सबसे जो आगे की बात जो रतिया की लक्ष्मण नापा, लक्ष्मण नापा की जगह पर जो है पूरी जो एमपी थी सुनीता दुग्गल, उनको लेकर आया गया है।
हम्म हम्म।
और सुनीता दुग्गल 2014 में 500 वोट से चुनाव हारी थी और इस बार उनको टिकट नहीं मिली, तो उनके प्रति एक जो है सहानुभूति का फैक्टर है, तो मुझे लगता है कि वो भी एक जो है जीत की दौड़ में शामिल रहेंगी। अब देखने की बात रहेगी यहाँ पर जो कांग्रेस की टिकट किसको मिलती है, क्योंकि सुनीता दुग्गल मजबूत कैंडिडेट हैं, तो ऐसे में अब इंतजार रहेगा हमें कांग्रेस के कैंडिडेट का।
हम्म हम्म।
जो आखिरी जिसमें जो नौ विधायकों में आखिरी है संदीप सिंह हैं।
हम्म हम्म।
संदीप सिंह देखिए क्या है कि पहले ही सबसे ज़्यादा जो नेगेटिव थे, अगर सरकार की बदनामी सबसे ज़्यादा किसी ने कराई तो संदीप सिंह थे, क्योंकि महिला कोच के मामले में जो उनकी जो बदनामी हुई, जो सरकार की बदनामी हुई, तो उसके चलते उनका टिकट कटना लाजमी था, वो कट गया है।
सबसे हाँ बिल्कुल। बिल्कुल। तो ये इन लोगों का टिकट कटा है, आपको लगता है ये जो इनकी जगह रिप्लेसमेंट आई है ये कुछ एज मिलेगा इनको या फिर पूरा पूरा कांग्रेस के कैंडिडेट पे डिपेंड रहेगा?
देखिए, मुझे लगता है जो छत्तीस जो नए कैंडिडेट आए हैं, छत्तीस कैंडिडेट में मुझे लगता है कि जो फिफ्टी परसेंट है, यानी अट्ठारह जो कैंडिडेट हैं, मुझे लगता है कि दौड़ के, जीत की दौड़ में शामिल रहेंगे। अट्ठारह कैंडिडेट की जो किस्मत है वो तय होगी कांग्रेस की लिस्ट आने के बाद, क्योंकि देखिए अब की बार हवा जो है तीस सीटों पर हवा चल रही है, लेकिन साठ सीटें ऐसी हैं जहाँ पर कोई हवा नहीं है। अब आम आदमी पार्टी के गठबंधन का सवाल भी आ गया है और अब देखने का रहेगा कि जो बीजेपी ने तो अपनी ओर से काम कर दिया है कि उन्हें छत्तीस चेहरे नए दे दिए हैं, यानी आप देखिए सड़सठ में से छत्तीस का मीनिंग है कि आपने सिक्सटी परसेंट नए फेस दे दिए हैं, यानी जो नेगेटिविटी थी वो आपने ख़त्म करने का प्रयास कर दिया है।
नए फेस दे दिए।
अब निगाह इस बात पर रहेगी कि कांग्रेस जो है वो कितने नए चेहरों को देती है, कितने दमदार चेहरों को देती है, कितने जीता हुए चेहरों को टिकट देती है, उसके हिसाब से ही इस टिकट का फाइनल विश्लेषण हो पाएगा।
लेकिन जो आप कह रहे हैं ना नेगेटिविटी कम करने का प्रयास है, क्या लगता है वो प्रयास सफल हो पाएगा बीजेपी का?
हम्म। देखिए, अगर आप इस लिस्ट को देखेंगे, जो मोटी मोटी हमने जो लिस्ट को खंगाला है, उस लिस्ट में से तेरह जो प्रत्याशी हैं वो जाट समुदाय से हैं।
हम्म।
जाट समुदाय के बारे में ये कहा जाता है कि वो बीजेपी से नाराज़ हैं, लेकिन इसके बावजूद जो सड़सठ जो कैंडिडेटों की लिस्ट है उसमें सबसे ज़्यादा जाट प्रत्याशी हैं। यानी बीजेपी चाहती है कि जाट जो वोट बैंक उसमें एक बड़ी हिस्सेदारी ली जाए और उस हिस्सेदारी के लिए ही तेरह जाट प्रत्याशी उतारे गए हैं। उसके बाद आप देखिए कि जो नंबर दो पे है वो है नौ कैंडिडेट हैं, वो ब्राह्मण समुदाय के हैं। ब्राह्मण समुदाय जो है 2014 2019 दोनों में बीजेपी के साथ में खड़ा रहा है और इस बार भी साथ में को नौ टिकटें दे दी गई हैं। उसके बाद आठ जो प्रत्याशी आए हैं सड़सठ में से वह है पंजाबी समुदाय के, यानी मनोहर लाल खट्टर के जाने के बावजूद भी अब बीजेपी कोशिश करेगी पंजाबी वोट बैंक को को अपने साथ में लामबंद रखे, अटैचमेंट रखे, इसलिए आठ नेताओं को टिकटें दी गई हैं, चाहे उनमें से आधे हार भी जाएं, लेकिन बीजेपी ने कोशिश ये की है कि उनको टिकटें दी जाएं, क्योंकि जो समीकरण है वो समीकरण ये कह रहे हैं कि आपको पंजाबी वोटर को नाराज़ नहीं करना है, इसलिए बीजेपी ने जो है चाहे वो सुभाष सुधा हैं, चाहे वो जींद के विधायक जो है मिड्ढा साहब हैं, उनको दोनों टिकट जो है हारने के समीकरण के बावजूद मौजूद रखी है ताकि पंजाबी वोट बैंक नाराज न हो।
बिल्कुल। पंजाबी वोट बैंक पे दबदबा बना रहे हैं। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
उसके बाद है वैश्य समुदाय, सात जो सीटें हैं वो वैश्य समुदाय की भी बरकरार रखी गई हैं। आप देखिए हमारे पास रिपोर्ट थी कि भी कमल गुप्ता चुनाव हारेंगे, उनको टिकट दी गई, ज्ञानचंद गुप्ता चुनाव हारेंगे, उनको टिकट दे दी गई, यानी घनश्याम सर्राफ हैं उनके बारे में नेगेटिव रिपोर्ट थी, लेकिन तीनों को टिकट इसलिए दी गई ताकि जो है आपका वैसे जो वोट बैंक है वो भी आपके साथ में अटैच रहे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म
और यही वजह है कि बीजेपी की जो प्लानिंग है वो साफ तौर नजर आ रही है कि जो बेसिक जो वोट बैंक है, ब्राह्मण वोट बैंक है, वैश्य वोट बैंक है, पंजाबी वोट बैंक है, इसके अलावा जो अहिरवाल की जो रिपोर्ट आई है, अहिरवाल की उन्होंने ग्यारह में से जो है आठ सीटें डिक्लेयर कर दी हैं, और आठ सीटों में से आप देखेंगे जो पाँच सीटें हैं पाँच सीटें जो है वो जो है आप दे इसके राव इंद्रजीत के हिसाब से दी गई हैं।
हम्म।
या राव इंद्रजीत की बेटी को टिकट दे दी गई है इसलिए आप देखेंगे उसको उसके टिकट उनके हिसाब से दी गई है। यानी कि बीजेपी चाहती कि वो जो है राव इंद्रजीत को सेट रखे उनको नाराज़ ना करे। उसी हिसाब से टिकटें दी गई हैं यानी अहिरवाल पे खास फोकस रखा गया है। बीजेपी ने जो कास्ट कम्बिनेशन रखा है उसमें इन्होंने जो है एससी वर्ग के अंदर आप देखेंगे कि पहले बात करते हैं वो बीसी वोट बैंक की। बीसी को लेकर उन्होंने जो है टोटल मिलाकर उन्होंने जो ग्यारह जो टिकटें हैं वो बीसी समाज को दी हैं। यानी इंपॉर्टेंस बराबर दी है। गंगवा अगर नलवा से हार रहे थे तो उनको टिकट दे दी गई है बरवाड़ा के अंदर। इनको छेड़खानी नहीं की गई है। आप देखिए कि जैसे श्याम जी श्याम सिंह राणा चुनाव जीत रहे थे जो है रादौर में उनको टिकट दे दी गई है। राम कुमार कश्यप के बारे में यह है कि चुनाव हार सकते हैं लेकिन क्योंकि कश्यप जो वोट बैंक है वो आप देखिए कि चाहे वो पानीपत ग्रामीण है चाहे वो उसके बाद इंद्री है करनाल है घरौंडा है असंध है नीलोखेड़ी है और लाडवा है और रादौर है। आठ सीटों पर जो है वो कश्यप वोट बैंक इंपॉर्टेंस रखता है हार जीत में। इसलिए राम कुमार कश्यप की टिकट इसलिए बची है क्योंकि बाकी की जो सात सीटों पर जो है ताकि वो जो कश्यप वोट बैंक है वो बीजेपी के साथ में अटैच रहे। करणदेव कंबोज को टिकट नहीं मिली है लेकिन उसके जगह पर क्या किया गया कि शिशपाल कंबोज को रानिया में टिकट दे दी गई है ताकि कंबोज वोट बैंक जो है यमुना का जो वोट बैंक है वो नाराज़ ना हो।
बिल्कुल।
तो बीजेपी ने समीकरणों को ध्यान में रखा है नाराज़गी को ध्यान में रखा है और विनिंग चेहरे को ध्यान में रखा है। लेकिन फिर मुझे लगता है कि जो जो चार जो एमएलए ऐसे हैं मुझे लगता है कि उनकी जो टिकट है वो टिकट कटनी चाहिए थी। क्योंकि आप देखिए कि थानेसर के जो विधायक हैं सुभाष सुधा उनकी बेहद नेगेटिव रिपोर्ट है वो पक्का हारेंगे उनकी टिकट कटनी चाहिए थी। कलायत के जो विधायक हैं कमलेश ढांडा पूर्व मंत्री भी हैं उनके नॉन परफॉर्मिंग है उनको मंत्रिमंडल में शामिल भी नहीं किया गया तो उनकी टिकट कटनी चाहिए थी। अब इसके बरवाड़ा से रणवीर गंगवा जो टिकट दी गई है वो हार में टिकट दी गई है। देखिए रणवीर गंगवा नलवा में ही मज़बूत थे। बरवाड़ा में अगर वहाँ पर कांग्रेस ने अगर टिकट किसी कारण से अगर दे दी वहाँ पर जो है गुड़ेला को रामनेश गुड़ेला को तो रणवीर गंगवा का बिस्तर गोल हो जाएगा। अगर वहाँ पर जाट प्रत्याशी कांग्रेस का आता है तो उस कंडीशन में मुकाबला कर पाएँगे। भिवानी में घनश्याम सराफ तीन बार के विधायक बन चुके हैं। इस बार उनका टिकट कटना चाहिए था लेकिन टिकट नहीं कटा है तो बीजेपी की इसमें भी गलत जो आकलन है वो भारी पड़ सकता है। यानी जो चारों विधायकों के जो टिकट है हमारे हिसाब से ये कटने चाहिए थे और जो है अब 99 परसेंट जो है ये चारों जो विधायक है ये हारेंगे। यानी बीजेपी ने चार विधायकों को जो नौ विधायकों को टिकट काटे हैं उसके साथ में अगर चार विधायकों को टिकट और काट देते तो फिर पंद्रह फिफ्टी परसेंट विधायकों को टिकट कट जाते तो बीजेपी के लिए अच्छा रहता है।
नहीं लेकिन बड़ी बात ये है ना कि जैसे जेजेपी से टूट के आए हैं।
कांग्रेस से निखिल मदान जैसे आए हैं, पवन खरखोदा हैं, बहुत सारे ऐसे हैं, इनको भी एंट्री दे दी। तो आपको नहीं लगता कि अब जो है जो मूल वोट बैंक था बीजेपी का वो लोग भी नाराज होंगे?
देखिए क्या है कि सिंपल सी बात है कि बीजेपी का जो वोट बैंक है, आप पहले आप बात करते हैं रामकुमार गौतम की।
हम्म।
रामकुमार गौतम को जो टिकट दी गई है सफीदों से, तो मुझे लगता है कि वहाँ शिफ्ट किया गया है, तो मुझे लगता है कि वो टिकट नहीं देनी चाहिए थी।
हम्म। नारनौंद के बजाय उनको वहां शिफ्ट कर दिया,
सफीदों में बच्चन सिंह आर्य वो एक विनिंग कैंडिडेट थे, उनको टिकट नहीं देने से अब वो इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ेंगे।
हम्म। हम्म, हम्म।
इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ेंगे तो वहाँ पर मौज होगी है कांग्रेस के प्रत्याशी जो है सुभाष देसवाल की, सुभाष देसवाल की पूरी पूरी जीत पक्की होगी है।
सुभाष। हम्म, हम्म।
जहाँ तक हम बात करते हैं अनूप धानक की, जो है उकलाना सीट के ऊपर, उकलाना सीट के ऊपर जो बीजेपी के पास उनसे बेटर कैंडिडेट नहीं था, इसलिए अगर अनूप धानक को टिकट दी गई है उसके दो फायदे हैं कि हार तो हार है, लेकिन जो धानक बिरादरी है जो एससी कैटेगरी की, उसमें अच्छा मैसेज आएगा कि बीजेपी ने धानक को एक बड़े नेता को टिकट दी है, तो उसका बीजेपी को दूसरी सीटों पर फायदा होगा।
हम्म, हम्म। हम्म,
तीसरे कैंडिडेट है देवेंद्र बबली, देवेंद्र बबली जेजेपी से आए हैं।
हम्म। हम्म।
टोहाना सीट के ऊपर जो है बीजेपी के पास जो है उनसे बेहतर प्रत्याशी नहीं था, क्योंकि सुभाष बराला वो सेंटर में जा चुके राज्यसभा मेंबर हैं, वहाँ पर जो सेकंड लाइन थी वो जो है मुकाबले में आने के लायक नहीं थी।
हम्म।
अब देवेंद्र बबली का अपना वोट बैंक है, तो वो अपने वोट बैंक के बलबूते पर जो है वो इस टिकट को निकालने की, सीट को निकालने की क्षमता रखते हैं, यानी बीजेपी ने वो टिकट देकर बढ़िया किया है।
हम्म।
उसके बाद जो बात आती है सुनील सांगवान की, तीन महीने पहले जो है उनके पिता जो सतपाल सांगवान तो कांग्रेस छोड़कर जो बीजेपी शामिल हुए थे, जेजेपी छोड़ के जो वो उनको टिकट देकर बीजेपी ने अच्छा किया है, क्योंकि उनके अंदर फ्रेशनेस है, उनका अपना पॉजिटिव सर्कल है, तो वो बीजेपी के लिए वही पॉजिटिव चेहरा है।
हम्म। हम्म, हम्म। बीजेपी बीजेपी में शामिल हो।
यानी जो छत्तीस जो नए चेहरे आए हैं उसमें से अठारह चेहरे ऐसे हैं जो बीजेपी को पॉजिटिव मैसेज दे रहे हैं। ये और इनमें से खास बात यह है कि जो अठारह जो चेहरे हैं उनमें से ग्यारह चेहरे उन सीटों पर जहां बीजेपी हारी थी, यानी कि ये ग्यारह सीटें बीजेपी नई अपने खाते में जोड़ सकती है।
हम्म।
अब देखने की बात रहेगी कांग्रेस की लिस्ट कैसे आती है, उसके हिसाब से ही फाइनल।
निखिल मदान कैसे रहेंगे, पवन खरखोदा कैसे रहेंगे?
देखिए डेफिनेटली जो है, जो मैं जो अठारह जो चेहरे दिए हैं, मैंने आपको बताया जो ग्यारह जो विनिंग कैंडिडेट हैं उनमें जो है निखिल मदान भी शामिल हैं, उनमें पवन खरखोदा भी शामिल हैं, उनमें अरविंद शर्मा भी शामिल हैं।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
बेशक से गोहाना में अरविंद शर्मा की खिलाफत है, लेकिन मुझे लगता है कि वो जो है बाजीगर हैं, जहाँ पर भी जाते हैं वो लोगों को सेट कर लेते हैं, मना लेते हैं, उनमें खूबी है।
हम्म। हम्म।
लेकिन निखिल मदान और पवन खरखोदा तो निश्चित तौर पर ही विनिंग कैंडिडेट हैं। अब देखने की बात रहेगी वहाँ पर जो है कांग्रेस किसको उतारती है, क्योंकि सोनीपत के अंदर सुरेंद्र पवार का मामला गड़बड़ है। अब वो देखने की बात है उनके परिवार के मेंबर को मिलेगी या किसी और चेहरे को मिलेगी, लेकिन ये श्योर है कि बीजेपी ने सोनीपत में जो कविता जैन की टिकट काटकर बेहतरीन फैसला लिया है और जो है निखिल मदान मुझे लगता है कि सौ परसेंट विधायक बनेंगे।
हम्म।
इसी तरह से दो चुनाव से जो है पवन खरखोदा चुनाव हारते हैं नज़दीकी मार्जिन से, पिछला चुनाव सोलह सौ वोटों से चुनाव हारे थे, तो अब बीजेपी टिकट हो सौ परसेंट विधायक बनेंगे।
हम्म। बिल्कुल।
यानी बीजेपी ने देखिए पचास परसेंट जो नए टिकट हैं वो मुझे लगता है कि मेरिट के बेस पे आज के डेट में पचास परसेंट जो नए टिकट हैं जो है छत्तीस जो है उनमें अठारह लगता है कि जीतने की रेस में शामिल हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जीत जीत के घोड़ों पे लगाए बाजी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म,
बाकी जो अठारह लोग हैं वो डिपेंड इस चीज़ पे करेगा कांग्रेस की लिस्ट कैसे आती है, उसके बाद ही हम बता पाएंगे जो बाकी जो अठारह लोग हैं ये क्या वो जीत के दौड़ में शामिल होंगे या वो पिछड़ जाएंगे।
लेकिन बिना कांग्रेस की लिस्ट आए आप अगर एक आकलन देखेंगे, आपको नहीं लगता है कि अभी तक जिस तरह का विचार विमर्श हो रहा है कांग्रेस का अभी भी अपर हैंड है?
ये देखिए क्या है कि अगर आप सड़सठ सीटों की जो है सूची को आप देखेंगे तो सड़सठ सीटों की सूची में मुझे लगता है कि फिफ्टी परसेंट जो बीजेपी के जो चेहरे हैं, यानी कि तीस से पैंतीस जो है, इसमें से मुझे ऐसे लगता है कि जीत की दौड़ में शामिल हैं, यानी कि बीजेपी इस लिस्ट के हिसाब से पीछे नहीं है। अब डिपेंड इस बात पर रहेगा कि कांग्रेस की लिस्ट कैसी आती है। बाकी जो जो तेईस सीटें जो बची हैं, तेईस सीटों में आप मान के अगर जो है इसमें से तीस सीटें भी बीजेपी जीत लेती है और बाकी जो तेईस सीटें हैं उस तेईस सीटों में से अगर फिफ्टी परसेंट भी जीत लेती है, तेईस का मीनिंग है कि ग्यारह सीटें अगर जीत लेती है तो आज की तारीख में जो इकतालीस जो सीटें हैं बीजेपी की, यानी बीजेपी वहाँ पे खड़ी है। अब डिपेंड ये करेगा कि बीजेपी के सामने कांग्रेस जो है कैसी लिस्ट देगी। अब आम आदमी पार्टी को जो है पाँच सात सीटें चली जाएंगी, समाजवादी पार्टी को एक सौ दो सीटें चली जाएंगी, तो कांग्रेस के लिए भी समीकरण बिठाना आसान नहीं होगा। आज की जो बीजेपी की लिस्ट है उस लिस्ट को मैं कह सकता हूं कि उससे मैं 80 परसेंट सेटिस्फाई हूं और 20 परसेंट मैं डिसएग्री हूं।
हम्म हम्म।
20 परसेंट ऐसे चेहरे हैं जिनकी बजाय बीजेपी के पास अच्छे विकल्प थे, जैसे थानेसर के ऊपर डी डी शर्मा बेस्ट विकल्प थे, उनको जो है शाहबाद में वेट करनी चाहिए थी, उनको पेहवा में वेट करनी चाहिए थी, कलायत में विनोद निर्मल को टिकट देना चाहिए था, गुला के अंदर उनको बेटर कैंडिडेट देना चाहिए था, उसके अलावा जो है रणवीर गंगवा को नलवा से चुनाव लड़ाना चाहिए था।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म
तो जो कम्बिनेशन है गुड़गांव के अंदर उनको जो है पंजाबी या बनियो टिकट देना चाहिए था। तो ये जो कम्बिनेशन है उसके हिसाब से बीजेपी ने कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि 20 परसेंट जो टिकटें हैं उसमें ईमानदारी से सर्वे नहीं किया है, जो विनिंग कम्बिनेशन उसका ख्याल नहीं रखा है।
हम्म हम्म।
कहीं ना कहीं इस लिस्ट में मुझे कुछ सेटिंग की जो है बू आ रही है। जो
<laughs> बड़ी बात है। देखिए लिस्ट तो आ चुकी है और बीजेपी इसमें भी गुरेज नहीं करती, लिस्ट निकालने के बाद भी टिकटें बदल देती है। <laughs> ये ये भी बड़ी बात है।
हाँ, ऐसा भी ऐसा भी मुमकिन है। देखो मुझे लगता है कि
हो सकता है इस विश्लेषण को देखने के बाद क्या पता कुछ असर हो जाए और वो अपनी
नहीं, जो विशेष विश्लेषण ना भी हो, कांग्रेस की लिस्ट आने के बाद अगर बीजेपी को लगता है कि जो है दो चार चेहरे ऐसे हैं जो बदलने से बीजेपी को विधायक बन सकते हैं, तो ऐसा फैसला भी हो सकता है। देखिए उन्होंने महम के अंदर भी बीजेपी ने गलत फैसला लिया है, खिलाड़ी दीपक हुड्डा को टिकट देना पूरी तरह से गलत है, क्योंकि अगर बीजेपी को यहाँ मुकाबले में रहना था या तो टिकट देती शमशेर खरकड़ा उनकी पत्नी राधा अहलावत को, या फिर सतीश दास महंत को टिकट देती। और अब जो नई टिकट जो दीपक हुड्डा को मिली है उससे जो कांग्रेस के जो कैंडिडेट हैं वो बलराम दांगी के लिए रास्ता साफ हो गया है, अब वो बड़ी जीत दर्ज करने का काम करेंगे। यानी कुछ सीटें ऐसी हैं जहां पर बीजेपी ने अच्छे विकल्प होने के बावजूद में कमजोर घोड़ों पर दाव लगाने का काम किया है।
बिल्कुल बड़ी बात है। लोकल कैंडिडेट्स भी हैं, हर तरह की माहौल होता है और किस तरह का माहौल रहता है। फिलहाल के लिए सिर्फ इतना ही। ये बीजेपी की एक लिस्ट आई थी और इसका खरा खरा विश्लेषण आप लोगों के सामने है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं और लगातार अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। नमस्कार।